कोरोना के खतरे से जूझने के लिए लगाए गए लॉकडाउन के दौरान जब सब कुछ रुक गया था, कई लोग फिर भी अपनी ड्यूटी निभा रहे थे। इनमें डॉक्टर, नर्स, पुलिस और अर्धसैनिक बल और तमाम ज़रूरी सेवाओं से जुड़े लोगों के साथ साथ मीडिया भी शामिल था। खतरा सभी के लिए बराबर था तो स्वाभाविक है कि कोरोना संक्रमण से जान देने वाले कोरोना वॉरियर्स में मीडिया कर्मी भी शामिल हैं। अब केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्रालय की पत्रकार कल्याण योजना के तहत इन पत्रकारों के परिवारों की मदद की जाएगी। इस योजना के तहत पीड़ित परिवार को मृतक के परिवार के तौर पर काम करने का प्रमाण, इनकम सर्टिफिकेट, मृत्यु प्रमाण पत्र और चिकित्सा दस्तावेज द्वारा ये साबित करना होगा कि पत्रकार की मौत कोविड 19 के चलते हुई। सरकारी प्रेस रिलीज में इसके लिए फिलहाल कोई समय सीमा तय नहीं की गई है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक इस योजना के तहत पीड़ित परिवारों को पाँच लाख रुपए तक की सरकारी मदद की जाएगी। विभिन्न मीडिया संस्थानों से जुटाए गए आंकड़ों के मुताबिक कोरोना काल में 36 मीडिया कर्मी मारे गए। सबसे ज्यादा मौतें UttarPradesh में हुई, जहां पाँच मीडिया कर्मियों की जान गई। इसके अलावा महाराष्ट्र, ओडिशा, पंजाब, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में चार चार मीडिया कर्मियों को ड्यूटी निभाते हुए जान गंवानी पड़ी। असम, तमिलनाडु में तीन तीन, बिहार, पश्चिम बंगाल में दो दो और हिमाचल प्रदेश, जम्मू, हरियाणा, झारखंड, त्रिपुरा और कर्नाटक में एक एक मीडिया कर्मी की कोरोना काल के दौरान संक्रमण के चलते मौत हो गई। सार्वजनिक सेवा प्रसारकों प्रसार भारती और ऑल इंडिया रेडियो ने अपने दो पत्रकार कर्मचारियों को महामारी में खो दिया। वैसे गौरतलब यह भी है कि सरकार ने सभी कोरोना वॉरियर्स की ड्यूटी के दौरान हुई मौत के लिए सहायता का ऐलान किया हुआ है, लेकिन मीडिया को इससे बाहर रखा गया है। हालाँकि कई राज्य अपने स्तर पर पीड़ित मीडियाकर्मी परिवारों की मदद के लिए सामने आए हैं। मसलन ओडिशा की नवीन पटनायक सरकार कोरोना के चलते जान गंवाने वाले पत्रकारों के परिवारों को 15 लाख रुपए सहायता देने का ऐलान कर चुकी है। Bureau report, Go News.